So hey guys, welcome back to my channel. और जैसे कि मैं आपको बता दूं कि आपको तो पता ही होगा कि मैंने एक पहले वीडियो बना रखा है जो कि Bihar Engineering College के जो न्यू यूनिवर्सिटी का फॉर्मेशन हुआ है, जिसका गठन हुआ है, उसके बारे में मैंने कंप्लीट वीडियो बना रखा है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा होगा तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जा करके देख लेना, फिर आपको ये वीडियो समझ में आने वाले रहेंगे। क्योंकि यहाँ पर देखिए सबसे बड़ी बात ये है ना कि आपका यूनिवर्सिटी अभी चेंज हो चुका है, ठीक ना। अब यूनिवर्सिटी जो न्यू सा चेंज हुआ है, तो अब न्यू यूनिवर्सिटी चेंज होने के बाद से प्रॉब्लम आपके पास ये है और आप लोगों के पास क्वेरी भी है और भर भर के कमेंट और कॉल इंस्टा पे, व्हाट्सअप पे, मतलब जहाँ भी मैं सोशल मीडिया से जिससे कनेक्ट हूँ वो सारे लोगों का एक ही क्वेश्चन आ रहा है कि क्या सर अब न्यू पैटर्न आएगा क्या एग्जाम के लिए, या ऑफिशियल वेबसाइट अलग से बनेगा क्या। ये लोकेशन जो ऑफिस का है, जो आपकी आपको पता होगा ए के यूनिवर्सिटी था तो उसका मीठापुर बस स्टैंड में था, वो अभी मतलब कि चेंज होगा क्या या न्यू से Registration होगा क्या, मतलब काफ़ी तमाम सारे आपके पास क्वेश्चन है। तो सभी क्वेश्चन को यहाँ पे लेने वाला हूँ और आपको खास जानकारी देने वाला हूँ कि कैसे क्या अभी होने वाला है न्यू यूनिवर्सिटी का जो फॉर्मेशन हुआ उसके रिगार्डिंग क्या अपडेट है। तो ये न्यू जो अपडेट आया है इसके ऊपर हम लोग बात करेंगे। तो बिल्कुल ये न्यू अपडेट है, तो बेसिकली इस वीडियो को छोड़ के मत जाना, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे नंबर वन गाइज, आप में से काफ़ी सारे लोगों का क्वेरी था, क्वेश्चन आया था कि क्या न्यू सिलेबस फॉर्मेशन किया जाएगा, क्या क्या हम लोगों का सिलेबस चेंज होगा क्या। तो देखिए मैं सबसे डियर सबसे पहले मैं बता दूँ कि सिलेबस अभी आपका चेंज नहीं होने वाला रहेगा, चेंज सिलेबस आपका नहीं होगा। अगर चेंज सिलेबस होना होता तो अभी तक जो सिलेबस चले आ रहे थे उस सिलेबस में अभी तक कोई चेंज देखने को नहीं मिलेगा, जो सिलेबस है वही सिलेबस रहने वाला है लिटरली। अगर चेंज होना भी होगा तो ये अभी के प्रेजेंट सेशन में चेंज नहीं होगा, ये हो सकता है आने वाला टाइम में सेशन में चेंज हो, जैसे कि 2025 तक मेरे को अनुमानित है कि 25 तक सिलेबस चेंज आपका होगा, लेकिन अभी फ़िलहाल चेंज नहीं होने वाला रहेगा, ठीक है। अब दूसरी बात है कि एग्जाम pattern में कोई चेंज देखने को मिलेगा क्या, तो मैं बिल्कुल क्लियर कर दूं कि अभी एग्जाम pattern में कोई भी चेंज आपको देखने को नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि जो भी जब सिलेबस चेंज नहीं हो रहे हैं तो फिर सिलेबस चेंज नहीं हो रहे तो एग्जाम pattern में भी बेशक आपको चेंज देखने को नहीं मिलेंगे। अब बात करते हैं कि जो इसके पहले का आपके पास यूनिवर्सिटी था उसका नाम आपको पता ही होगा, ए के यूनिवर्सिटी था, आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटी। लेकिन अभी ये आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटी अभी तो आपका Bihar Engineering College का जो भी कॉलेज है वो पंद्रह तारीख के बाद से, जैसे कि आज, आज के मतलब कि एक दो दिन में पंद्रह तारीख आ जाएगा, तो पंद्रह तारीख के बाद से तो वो अब ऑफिशियली साइट उनका अलग ही होने वाला रहेगा, ठीक ना। अब ये ऑफिशियल साइट जो है कि आपका ए के जो हुआ करता था वहाँ से आपको कुछ नहीं होगा, अब ऑफिशियल साइट आपको नया बनेगा। अब बात करते हैं ऑफिशियल साइट नया बनेगा कब तक, क्योंकि अभी मैं आपको क्लियर कर दूँ कि अभी तक ऑफिशियल साइट जो Bihar Engineering College का जो न्यू यूनिवर्सिटी का गठन हुआ है उसका अभी तक ऑफिशियल साइट कोई अभी तक नहीं है। जैसे आप गूगल पे सर्च करोगे ऑफिशियल साइट बिहार इंजीनियरिंग कुछ करके तो आपके पास कोई ऑफिशियल साइट नहीं आएंगे, ठीक ना। और नहीं आ रहे, जो आएंगे वो DST का आएंगे, ठीक ना।
तो department of science and technology अब बिहार का आएगा। तो वहाँ पे साफ साफ मैंने देखे थे कि यहाँ पे कोई भी अभी ऑफिशियल साइट वगैरह आपके लिए अभी नहीं बनाया गया। तो ये हो सकता है 15 या 17 तारीख के बीच में आपका ऑफिशियल साइट भी लॉन्च हो जाएगा। जैसे ऑफिशियल साइट लॉन्च होगा तो वहाँ पे क्या-क्या चीज़ें कहाँ पे अपडेट होगी सारा चीज़ मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता दूंगा। तो अभी ऑफिशियल साइट वगैरह लॉन्च नहीं किया गया, काफ़ी जल्द आपको ऑफिशियल साइट भी देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं इसका मेन ऑफिस कहाँ पे रहेगा, जैसे लोकेशन ऑफ ऑफिस कहाँ पे रहेगा, ऑफिस का लोकेशन क्या होगा। जैसे कि आपको पता होगा ना कि जैसे ए के यू का यूनिवर्सिटी था तो ए के यू का इसका मेन ऑफिस जो था वो आपको देखने को मिल जाएगा मीठापुर बस स्टैंड पटना में, ठीक ना। लेकिन अभी इसका लोकेशन कहाँ पे, तो ये भी अभी आपको कंफर्म नहीं किया गया है। लेकिन हाँ, इतना ज़रूर नोटिस में लिखा था कि ये रहने वाला रहेगा आपके पास, वो पटना में ही रहने वाला रहेगा, ठीक ना। तो पटना में कहीं एक अपना सेपरेट ये बिल्डिंग, अपार्टमेंट या कहीं लोकेशन चूज करेंगे जहाँ पे ये अपना ऑफिशियली सब कुछ चीज़ों को करेंगे। तो ऑफिशियल लोकेशन भी आपको जल्द ही देखने को मिल जाएगा, वो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। अब सबसे बड़ी जिन जो लोग भी फर्स्ट सेमेस्टर में है।